पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में जमीन का विवाद बढ़ते जा रहा था और इन जमीन के विवादों को रोकने के लिए सरकार नए नियम का प्रयोग कर रही है, नियम में बदलाव कर रही है। जमीन एवं राजस्व भूमि सुधार विभाग के जो मंत्री हैं दिलीप जायसवाल, वो भी मीटिंग करते हैं और आए दिन बिचौलियों से बचने के लिए जो है वो तमाम कदम उठाते हैं। एक बार फिर से आज बता दें कि Bihar में आज यानी मंगलवार से भूमि सर्वे की शुरुआत हो गई थी। ये खबर हम आपको बहुत पहले से बताए थे कि भूमि सर्वे में क्या क्या कागजातों की जरूरत पड़ेगी। लोगों को मिथ था कि हमारी जमीन हमसे छीनी जा रही है, सरकार ऐसा करके हमारी जमीन हमसे छीनी जा रही है, लेकिन सरकार ने भी क्लियर किया कि सारा इंफॉर्मेशन अप टू डेट हो जाएगा और जमीन छीनी नहीं जाएगी। बता देते हैं कि आपको इस चीज में जमीन सर्वे के लिए अगर आप ये गलती करते हैं तो आपके हाथ से जमीन चली जाएगी। आपको बता दें कि जमीन सर्वे को लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव जय सिंह ने तमाम जानकारियां दी है। उन्होंने बताया है कि सर्वे के माध्यम से रैयत के नाम पर खातियान में नाम दर्ज किया जाएगा। गिरमजरुआ मालिक और गैरमजरुआ आम ये सभी जमीन सरकारी है। इन जमीनों में से ही अलग-अलग योजनाओं के तहत आम लोगों को जमीन सेटलमेंट के दौर पर दी गई है। जय सिंह ने आगे कहा कि उक्त जमीनों पर अगर सरकार ने किसी को घर बनाने के लिए जगह दी है तो ये जमीन उनकी ही रहेगी। हालांकि सरकार की ओर से दिए गए कागजात का होना जरूरी है। अगर कागजात नहीं है तो सर्वे के तहत आपके नाम को खातियान में दर्ज कर दिया जाएगा। तो सर्वे के फायदे को बताते हुए जय सिंह ने कहा कि इससे सारे रिकॉर्ड अप टू डेट हो जाएंगे। खतियान के बाद हर किसी के पास जमीन की जमाबंदी होती है जो दाखिल खारिज के बाद किया जाता है, लेकिन अधिकतर लोगों के पास जमीन का नक्शा नहीं होता है। इस सर्वे के बाद नया खतियान तैयार हो जाएगा। आगे जय सिंह ने कहा कि नए नक्शे बन जाएंगे, सभी जमीन से जुड़ी जानकारियां डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आ जाएंगी। इसके बाद कोई और सर्वे की जरूरत नहीं पड़ेगी। डिजिटल अपडेट होने के बाद समय-समय पर मैप को भी अपडेट किया जाएगा, जमाबंदी को भी अपडेट किया जाता रहेगा। तो सर्वे के दौरान अगर जमीन के मालिक के कागजात में कुछ त्रुटियां रहती है उसे लेकर सर्वे के दौरान तीन बार अपील की जा सकती है। अगर आप इस सर्विस से संतुष्ट नहीं है तो न्याय प्रक्रिया के तहत भी अपील कोर्ट में दर्ज कर सकते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि जो व्यक्ति Bihar के बाहर से आए हैं या फिर देश के बाहर हैं वो डिजिटल माध्यम से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। लंबे वक्त से कब्ज में जिनके पास जमीन है उन्हें प्रमाण के तौर पर जमीन के कागजात देने होंगे। अगर दस्तावेज पर्याप्त होंगे तभी उनके नाम से खातियान में नाम दर्ज किया जाएगा। अगर किसी से गलती तरीके अगर किसी से गलत तरीके से कब्जा किया गया है, कागजात नहीं है तो खातियान पर नाम चढ़ाना संभव नहीं होगा। अगर मालिक के पास रजिस्ट्री के कागजात है तो मालिक को यह स्थापित करना होगा कि जिनसे जमीन खरीदी गई है उसके पूर्वजों का नाम खतियान में दर्ज हो और आपने जिससे जमीन ली है वो पूर्वज के असली वारिस हो। आगे जय सिंह ने कहा कि अभी बहुत वक्त है, इस सर्वे एक साल तक चलेगा। जिन लोगों के पास म्यूटेशन नहीं है वो दाखिल खारिज करवाकर पेपर अपडेट कर सकते हैं। 1911 के खतियान के आधार पर भले ही मालिक बदल गया हो, लेकिन जिन लोगों ने जमीन खरीदी है उन्हें यह स्थापित करना होगा कि खतियान पर दर्ज नाम से संबंधित लोगों द्वारा यह जमीन खरीदी गई है। देखिए, जमीन सर्वे को लेकर अब जो है काफी विवाद उठ रहा है, सरकार भी इसको लेकर कदम उठा रही है। जमीन सर्वे आज से शुरू हो गया है। लोगों को भी हमने आपको बताया क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए और क्या क्या इससे फायदे हैं और क्या क्या नुकसान तो नहीं, फायदे ही कहिए। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बने रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।